Welcome students, कैसे हैं आप सभी लोग? आपका अपने चैनल क्विक स्मार्ट टिप्स में बहुत बहुत स्वागत है। देखिए स्टूडेंट्स, सभी को पता चल गया होगा कि Junior Aided vacancy का जो है एक पार्शियल नोटिफिकेशन आ गया। फुल नोटिफिकेशन नहीं कहेंगे, लेकिन पार्शियल नोटिफिकेशन आ गया है, जिसमें 18 फरवरी को आपका जो फुल नोटिफिकेशन है वो आ जाएगा और 11 अप्रैल को आपका पेपर कहा गया है उस नोटिफिकेशन के तहत कि 11 अप्रैल को आपका पेपर होगा और आज 11 फरवरी है तो आज से दो महीने बाद आपका पेपर होना है। और पेपर में क्या आना है ये तो आपने मुझे लगता है अभी तक 10-15 वीडियो देख ली होंगी यूट्यूब पे और पूरा क्लियर हो गया होगा कि 50 नंबर जो है वो आपकी क्या आनी है, जनरल जीएस आएगी और 100 नंबर आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा। अब बहुत से यहाँ पर कंफ्यूजन है, क्यों? क्योंकि नोटिफिकेशन पार्शियल है, उसमें अभी कुछ भी क्लियर नहीं है कि उसमें ये तक भी क्लियर नहीं है अभी कि सच में क्या अपर प्राइमरी का जो यूपी टेट होता है, सी टेट होता है लेवल टू, क्या वो लिया भी जाएगा या नहीं लिया जाएगा। ठीक है, तो अभी इतने ज़्यादा बच्चों कंफ्यूज ना हो। हमारे अंदर क्या होता है कि जैसी वैकेंसी का पता चला हम इतने क्यूरियस हो जाते हैं, हम इतनी चीज़ें देखने लगते हैं कि बस ये वैकेंसी हमें आज ही मिल जाए, क्योंकि हमारे ऊपर फैमिली का प्रेशर है, सब तरफ से हमारे ऊपर प्रेशर है, जॉब हमें चाहिए ही चाहिए और उसके चक्कर में ही हम गलत चीज़ें कर जाते हैं हर बार की तरह। और अभी भी बच्चे क्या कर रहे होंगे, सिर्फ यूट्यूब पर ही वीडियो देखकर थोड़ा सा सेटिस्फैक्शन चाहते हैं कि कोई ये कह दे कि हमारी बात सच है, जो हम सोच रहे हैं वो सच हो जाए, कोई ये कह दे, इस तरह की थॉट के साथ हम सोचते हैं। ठीक है, लेकिन चीज़ें तभी क्लियर होंगी जब 18 फरवरी को नोटिफिकेशन आएगा कि कौन वैलिड है, कौन देगा जूनियर वाला, मतलब कौन जूनियर सी टेट एलिजिबल होगा, यूपी टेट जूनियर एलिजिबल होगा, कौन आपका एसएसटी देगा, कौन आपकी साइंस देगा, ये सारी चीज़ें तभी क्लियर होंगी। तो इनको लेकर प्लीज़ यूट्यूब पर ज़्यादा सर्च ना करें, अपना टाइम बर्बाद करोगे और कुछ नहीं करोगे। 18 तारीख तक का प्लीज़ बच्चों वेट कर लो, ठीक है। उससे बेटर होगा कि सेल्फ स्टडी करना शुरू कर दो, वो सबसे बेस्ट होगा। अब वीडियो आएँगी आगे कि हम आपको पूरी फुल तैयारी कराएँगे, ये कोर्स वो कोर्स, ये चीज़ें वो चीज़ें। क्या आपको लगता है जो पेपर ग्रेजुएशन, पेपर तो देखिए ग्रेजुएशन लेवल तक का ही होगा, ठीक है, ये इनमें होता है और पेपर ये थोड़ा हाई ही देंगे, पेपर तो हाई है। अब इसमें भी कंफर्म नहीं कह सकते, हो सकता है एट तक की साइंस आ जाए, हो सकता है ट्वेल्थ तक की साइंस आ जाए, हो सकता है ग्रेजुएशन की साइंस आ जाए। और ये तो नोटिफिकेशन के बाद भी क्लियर नहीं होगा कि साइंस कहाँ तक की आनी है, मैथ कहाँ तक का आना है, एसएसटी कहाँ तक की आनी है। और ये पूरे यूट्यूब पर पेपर होने तक कोई नहीं बता सकता आपको, क्यों? क्योंकि ये पेपर पहले कभी नहीं हुआ है और जो पेपर पहले कभी नहीं हुआ उसके बारे में आपको कोई जानकारी नहीं दे सकता। सिर्फ आपको अपने तरीके से ही पढ़ना होगा। भगवान ने साथ दिया तो चीज़ें अच्छी जाएंगी, आपकी मेहनत सच्ची है तो चीज़ें अच्छी होंगी और मेहनत बेकार है तो चीज़ें अच्छी नहीं होंगी। और आप अगर यही सोचते रह जाएंगे कि ये पढ़ना है वो पढ़ना है, ये करना है वो करना है, क्या करें क्या नहीं करें, तो कुछ नहीं होगा। ठीक है, अपनी S C E R T U P की बोर्ड की बुक्स उठाएं, उनसे पढ़ना शुरू कर दें।
देखिए, कोई इंसान आपको ऐसा नहीं है जो दो महीने में पूरी ग्रेजुएशन लेवल तक की साइंस करा देगा, मैथ करा देगा, एसएसटी करा देगा। एक आप खुद ही हैं जो उसको कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि बुक रीडिंग, सेल्फ स्टडी एक ऐसी चीज़ होती है जिसमें हम खुद से चीज़ें करते हैं और खुद से एनालाइज करते हैं और बारीकी से हमें उन्हें खुद से समझते हैं, ठीक है। अब अगर आप ज़्यादा यूट्यूब के चक्कर में आएंगे ना तो चीज़ें अच्छी आपके साथ नहीं जाएंगी। आपको इसके लिए सेल्फ स्टडी करनी ही होगी, यही सबसे बेस्ट होगा। मैं बोल दूं कि मैं साइंस की आपको बेस्ट तैयारी करा दूं, मैं कैसे बोल दूं, मुझे खुद नहीं पता कि इसमें अभी क्या आना है, है ना। ये सिलेबस जो इन्होंने दिया है, ये सारे टॉपिक हमने पढ़े हैं, बेसिक लेवल पर भी पढ़े हैं। आप चाहें कोई सा भी टॉपिक देख लीजिए, एट्थ क्लास तक हमने ये सारे साइंस के टॉपिक पढ़े हैं, है ना। यही टॉपिक नाइन टेंथ में भी है, ग्रेजुएशन में भी है, लेकिन बात यह है कि डिटेल में एक्सप्लेनेशन है। अब डिटेल से क्वेश्चन आ गया तो हम कैसे करेंगे? आप सिर्फ इस समय खुद के लिए टीचर खुद बन सकते हैं और कोई आपको यहाँ पर मार्गदर्शन नहीं कर सकता, क्योंकि किसी को नहीं पता है इसमें क्या आना है। आपको क्या करना है, S C E R T की साइंस की जो बुक्स आती हैं, एट्थ तक का तो देखिए हमने कर रखा है, और जिन्होंने एट्थ तक का बेसिक लेवल देखना है वो चैनल की प्लेलिस्ट में MARATHON सेशन है, वहाँ से देख लेंगे तो बड़े आराम से क्लियर हो जाएगा। बाकी एस सी ई आर टी की नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ की बुक्स उठाएं, उनको डाउनलोड कर ले पीडीएफ में, नहीं मिल रही तो ख़रीद लाएँ और वहाँ से सेल्फ स्टडी खुद से शुरू कर दें और यूट्यूब पर ज़्यादा ध्यान ना दें। यूट्यूब पर ज़्यादा ध्यान देंगे ना तो देख लेना पेपर गड़बड़ हो जाएगा। आप सेल्फ स्टडी करा करिए, आपके अंदर का जुनून इतना पक्का है ना कि मुझे तो बस जॉब चाहिए, हो ही नहीं सकता चीज़ें आपको समझ में ना आए। सब चीज़ें समझ में आ जाएंगी क्योंकि बेसिक लेवल क्लियर है। साइंस में अगर बेसिक क्लियर होता है ना तो बड़ी चीज़ें भी समझ में आ जाती हैं। आपको खुद सेल्फ स्टडी करनी होगी। एक सेल्फ स्टडी ही है जो इसमें आपको सिलेक्शन दिलाएगी, बाकी मैं गारंटी से बोल रही हूँ कोई अदर चीज़ नहीं है जो इसमें आपको सिलेक्शन दिला सकती है। तो अपनी सेल्फ स्टडी पर भरोसा रखें। साइंस में इधर उधर ज़्यादा, मैथ में क्या, एसएसटी में क्या, ज़्यादा इधर उधर ना भागें, यूट्यूब के चक्कर में बहुत ज़्यादा ना आएँ। मैं सेल्फ स्टडी बार बार बोल रही हूँ। बुक्स उठाएँ, एन सी ई आर टी की बुक्स पढ़ें, उनकी बुक्स पढ़ें, टारगेट बनाएं कि पंद्रह दिन में मुझे एट्थ क्लास की, नाइन्थ क्लास की बुक कंप्लीट करनी है, फिर पूरे पंद्रह दिन में मुझे ट्वेल्थ तक की बुक करनी है। बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, ऊपर ऊपर से दो बार पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएंगी चीज़ें। और कोई टॉपिक है समझ में नहीं आ रहा, उस उस टॉपिक से रिलेटेड नेट पर सर्च करें, है ना, और उससे रिलेटेड कोई वीडियो देखें। उससे रिलेटेड वीडियो तो आप हमारा फिजिक्स का crash course है जिसमें मैंने पचास से साठ वीडियो कराई हैं, biology का crash course है, chemistry का crash course है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनके लिंक भी मैं दे दूंगी, वहाँ से आप पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में जान सकते हैं। एक बार टॉपिक आपने जान लिया ना, उसके बाद आप अपने आप पढ़ लेंगे उसके बारे में, ठीक है। यही एक तरीका है इस पेपर को निकालने का। मुझे लगता है हो सकता है बहुत बच्चे कहेंगे ऐसा कैसे नहीं हो सकता, हो सकता है बहुत से टीचर करा देंगे तैयारी, टीचर करा देगा तैयारी, लेकिन टीचर को भी तो पता हो एग्जैक्ट आने क्या वाला है। किसी को नहीं पता क्या आने वाला है इसमें, है ना? किस लेवल की साइंस आएगी कोई आइडिया नहीं है। लेकिन एक आप ही हैं जो सेल्फ स्टडी से इस पेपर को क्रैक कर सकते हैं। आपकी मेहनत, आपकी मेहनत जो है खुद रंग लाएगी। यूट्यूब पर 50 से 60 मिनट की वीडियो देखने से अच्छा है उस टॉपिक के बारे में अगर आप खुद से पढ़ेंगे ना तो उसको आप 30 मिनट में कवर कर लेंगे, ठीक है? तो सेल्फ स्टडी करें। मैं फिर से बोल रही हूँ, पेपर क्रैक करना है तो बच्चा सेल्फ स्टडी करें। कोई टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है तो नेट पे उसके लिए भरमार नॉलेज पड़ी है, वहाँ से देखें, खुद पढ़ें, खुद पर विश्वास रखें और आप ये एग्ज़ाम क्लियर कर लेंगे। अदरवाइज़ आप इधर उधर भटकेंगे कि कोई हमें आके तैयारी करा देगा। गाइस, जब नीट की तैयारी करते हैं ना तो नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ की बुक कराने में ना टीचर्स को साल साल लग जाते हैं। क्यों इलेवेंथ की बुक को कराने में स्कूल में एक साल लगता है, क्यों ट्वेल्थ की बुक कराने में एक साल लगता है? क्योंकि कुछ चीज़ें हैं साइंस में, ऐसा नहीं है एसएसटी में तो चलो ये कह सकते हैं लर्न करना है, साइंस में चीज़ों को समझना होता है, है ना, और उनको कोई नहीं समझा सकता आपको इतनी जल्दी। लेकिन आप सेल्फ स्टडी करेंगे, खुद से पॉइंट नोट करेंगे, ये पॉइंट जैसे आप पढ़ रहे हैं कुछ पॉइंट नोट कर लिए, ये सारे पॉइंट इकट्ठे कर लिए और फिर उनके बारे में एक साथ सर्च कर लिया। और जब आप खुद से ये चीज़ें करेंगे ना तो आप देखना बहुत अच्छा स्कोर करेंगे। तो मेरा तो यही सजेशन होगा, आप पर्सनल तरीके से अपने तरीके से तैयारी करें, इधर उधर ना जाएं, इधर उधर जाएंगे तो चीज़ें ख़राब हो जाएंगी। एस सी आर टी की, एन सी आर टी की बुक्स डाउनलोड करें, उनसे पढ़ना शुरू कर दें, इधर उधर की वीडियो ज़्यादा ना देखें। यही एक चीज़ है जो आपका सिलेक्शन करा सकती है। अगर आपका जुनून पक्का है तो आपको सिलेक्शन मिलेगा ही, ठीक है। इधर उधर भटकोगे तो कुछ नहीं मिलेगा, सब कुछ हाथ से फिसल जाएगा। तो बस सेल्फ स्टडी ही है इस पेपर को क्रैक करने का एकमात्र इलाज, बाकी और कोई चीज़ नहीं है जो इस पेपर को क्लियर कर दे। क्योंकि दो महीने में मैं गारंटी ले रही हूँ कोई भी नहीं है जो नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ की साइंस आपको करा देगा, लेकिन एक आप खुद हैं जो उसको कर सकते हैं। अपने अंदर से भरोसा जगाइए कि मैं कर सकता हूँ, मैं कर सकती हूँ। और मैंने बता दिया है, ऐसे ही तैयारी मैंने हमेशा की है, मैं खुद से ही तैयारी करती हूँ और जो टॉपिक मुझे समझ नहीं आता मैं हमेशा नेट पे जाती हूँ, उसको सर्च करती हूँ, देखो उसके बारे में जानो, रादर देन कि पूरा डिपेंडेंट हो जाओ किसी पर, तो वो चीज़ें काम नहीं करेंगी और वो आपको पेपर में सफलता नहीं दिया दिलाएंगी। इतनी ही बात थी जो मुझे आपको बतानी थी। घबराना किसी को नहीं है, घबराहट सबको हो रही है, है ना, कैसे होगा क्या होगा, घबराओ मत बच्चों, सिर्फ अपनी पढ़ाई पर फोकस करो। फ़ोन को तो फेंक दो साइड में, ठीक है, बस। और उसमें भी क्या करना है, अपने सारे टॉपिक एक साथ इकट्ठे कर लो पूरे दिन में कि मेरे ये टॉपिक डाउटफुल हैं, और फिर रात में एक या दो घंटा दो और उनको नेट पर सर्च करो या उनसे रिलेटेड यूट्यूब पर वीडियो देख लो और फिर उनको लिखो और फिर करो। ये स्ट्रेटजी अपनाओगे ना तो पेपर क्लियर कर लोगे बच्चों। लेकिन अगर ये सोचोगे कि मैं वीडियो ये देखूंगा वो देखूंगा, इस चैनल की वीडियो देख लूँ उस चैनल की वीडियो कर लूँ, तो नहीं होगा बच्चों काम, ठीक है? तो प्लीज़ इस चीज़ को बारीकी से समझें और अपनी सेल्फ स्टडी पे भरोसा करें और मुझे पूरा यकीन है आप कर लेंगे। बाकी बहुत ज़्यादा अगर कोई टॉपिक आपका डाउटफुल है तो टेलीग्राम पर आप मुझे बता सकते हैं, उससे रिलेटेड मैं आपको समझा दूँगी। आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाएँ, फिजिक्स का क्रैश कोड मिलेगा आपको, नीचे जाएँगे तो उसमें पचास से साठ वीडियो हैं, हर चीज़ वहाँ पर फिजिक्स की क्लियर है टॉपिक की। ऐसे ही chemistry का एक crash course है, ऐसे एक biology का क्रैश crash course है जो मैंने पहले ही कराए हैं, वहाँ से टॉपिक समझ सकते हैं। आप किसी और चैनल से भी ऐसे ही पर्टिकुलर टॉपिक समझ सकते हैं, लेकिन पूरे सिलेबस पर डिपेंडेंट ना हो तो ठीक है। इतनी ही बात मुझे आपको बतानी थी। खुद से तैयारी करो तभी ये एग्ज़ाम निकलेगा, अदरवाइज़ तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि दो महीने में इतनी सारी चीज़ें करना इतना आसान खेल नहीं है। अपनी सेल्फ स्टडी, अपने खुद पर भरोसा रखो और फ़ोन से दूर हो जाओ। फ़ोन की आदत बहुत गंदी होती है। ये क्या होता है, आप यूट्यूब पर दो वीडियो देखेंगे ना तो तीसरी वीडियो पक्का किसी और चीज़ की आप देख लेंगे और वो आपको अपने कंपटीशन, अपने एग्ज़ाम से बाहर कर देगी। मैंने जो स्ट्रैटेजी बताई है कि पूरे दिन अपने सारे टॉपिक पढ़ें, एक बार में डाउट इकट्ठे कर लें और फिर उन डाउटों को एक साथ देखें, इस स्ट्रैटेजी से ये करें और आप पक्का ये पेपर निकाल देंगे। मेरी तरफ से ऑल द वेरी बेस्ट है। बाकी अट्ठारह को जो प्रॉपर नोटिफिकेशन आएगा उसके बाद देखते हैं और क्या कर सकते हैं हम। तब तक के लिए थैंक यू.